जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। हम क्या हाल चाल हम भैया साइंस की वीडियो लाओ, साइंस की वीडियो लाओ तो फाइनली आ चुकी है चैप्टर नंबर एक के सभी बहुविकल्पी प्रश्न बताऊंगा। अभी तक अगर तुमने कुछ भी नहीं पढ़ा, बोर्ड एग्जाम बिल्कुल नजदीक है, तो वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि यहाँ पर मैं सारी चीजें बताऊंगा रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण के। आपका पूरा चैप्टर नहीं पढ़ा हुआ है ना तो भी समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पर सारे लॉजिक बताए जाएंगे कि भैया कैसे क्या विकल्प सही हुआ, ठीक है। तो चलो जल्दी जल्दी फटाफट से शुरू करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पहला क्वेश्चन कह रहा है नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है। यहां पर ध्यान देना, बोल रहा है असत्य है। तो यहां पर है भैया कि भाई लेड ऑक्साइड यानी पीबीओ, लेड ऑक्साइड कार्बन के साथ रिएक्शन करता है तो यहां पर लेड बनाता है और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है। अब फार्मूला तो तुमको याद करना आता ही होगा, नहीं आता तो बीच बीच में बताता जाऊंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले बोल रहा है सीसा अपचयित हो रहा है, दूसरा विकल्प है कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित हो रहा है। यहां पर ध्यान से देखोगे तो ये विकल्प बिल्कुल गलत है। क्यों? क्योंकि यहां पर सीसा नहीं अपचयित हो रहा है, बल्कि सीसा ऑक्साइड अगर बोलता कि भाई अपचयित हो रहा है तो सही हो जाता, लेकिन बोल रहा है केवल सीसा, यहां तो भाई सीसा ऑक्साइड है यानी लेड ऑक्साइड है, तो ये विकल्प बिल्कुल गलत हो जाता है, ठीक है। दूसरा चीज यहां पर भैया है कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित हो रहा है, तो भैया यहां पर तो कार्बन अपचयित हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड कहां हो रहा है ये बताओ? ये तो उपचयित हो रहा है ना, कार्बन डाइऑक्साइड तो उपचयित हो रहा है और कार्बन का अप, कार्बन और ऑक्सीजन मिलकर के बना रहे हैं, तो यहाँ पर ये विकल्प भी गलत हो जाता है। दूसरा कार्बन उपचयित हो रहा है, हाँ जी बिल्कुल सही है, क्योंकि कार्बन जो है कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में उपचयित हो रहा है। लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है, जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि इससे क्या है ऑक्सीजन हट रहा है। अब अपचयन उपचयन क्या होता है थोड़ा सा मैं बताना चाहूंगा। यहां पर तुमने पढ़ा होगा रेडॉक्स अभिक्रिया, ठीक है, यही होता है। रेड का मतलब हो जाता है तुम्हारा क्या हो जाता है जल्दी से बताओ, रिडक्शन, ठीक है। और यहां पर भैया हो जाता है ऑक्स का मतलब हो जाता है ऑक्सीडेशन, क्या हो जाता है ऑक्सीडेशन। अब यहां पर भैया अंग्रेजी क्यों बता रहे हो, क्योंकि यहां पर याद करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, तो अंग्रेजी में याद कर लोगे तो आसानी हो जाएगी, ठीक है, कंफ्यूजन होती है। तो रिडक्शन का मतलब हो जाता है आपका अपचयन, ठीक है, और यहां पर ऑक्सीडेशन का मतलब ऑक्सीकरण या उपचयन, उपचयन या फिर बोल लो ऑक्सीकरण, ठीक है, क्या हो जाता है ऑक्सीकरण। अब हो गया, समझ में आयो आयो इसका मतलब क्या है? देखो अपचयन वहां पर होगा जहां पर ऑक्सीजन माइनस होगा, मतलब ऑक्सीजन हटेगा कह लो, ठीक है, हटेगा। और यहां पर ऑक्सीडेशन यानी ऑक्सीकरण उपचयन बोलो वहां पर होगा जहां पर ऑक्सीजन भैया जुड़ेगा, क्या होगा जुड़ेगा कह लो। तो यहां पर अब तुम्हारे समझ में आ चुका होगा दिमाग में। और यहां पर एक चीज ध्यान रखना, अगर ऑक्सीजन हटेगा तो हाइड्रोजन वहां पर जुड़ सकता है, ठीक है, उल्टा कर देना। यहां पर ऑक्सीजन जुड़ेगा तो हाइड्रोजन वहां पर माइनस हो सकता है। ये वाला प्लस आयन नहीं है, ठीक है, ये घट हटेगा कह लो, यहां पर ये जुड़ेगा और ये क्या होगा हटेगा, ठीक है, यहां पर उल्टा। तो अब समझ में आ चुका होगा रेडॉक्स अभिक्रिया क्या होती है। यहां पर रेडॉक्स अभिक्रिया ही बताया है, अपचयन उपचयन अभिक्रिया, ठीक है। तो यहां पर क्या है भैया, ये दोनों विकल्प सही हैं, तो आपका विकल्प नंबर एक इज द करेक्ट आंसर. आगे बढ़ जाएं, आई होप समझ में आ चुका होगा। तो यहाँ पर तुमने देखा कि भाई यहाँ पर लेड ऑक्साइड से क्या हो रहा है, ऑक्सीजन हट रहा है, यानी इसका अपचयन हो रहा है, जैसे मैंने यहाँ पर बताया, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, दूसरा क्वेश्चन है F E two O three यानी आयरन ऑक्साइड एल्यूमिनियम से अभिक्रिया करता है तो A L two O three aluminium oxide बनता है और आयरन बनता है। तो यहाँ पर बिल्कुल सिंपल से याद रखना भैया, संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन, वियोजन, विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है, मैं एक बार बताए दे रहा हूं, आज के बाद तुम्हें कभी भूलेगा ही नहीं। यहां पर ध्यान देना, संयोजन का मतलब होता है मिलना, संयोग होना, जुड़ना, ठीक है। तो यहां पर ध्यान रखना, चाहे जितने पदार्थ हो, एक पदार्थ हो, बी हो, सी हो, कोई भी पदार्थ हो, मिल करके कोई एकल पदार्थ बना लेंगे, यानी ए बी सी बना लेंगे, ठीक है, मतलब जुड़ करके एकल पदार्थ बना लेंगे, तो वहां पर संयोजन अभिक्रिया हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर द्विविस्थापन में क्या होगा कि भाई आयनों का आपस में आदान प्रदान होगा। आयन क्या होते हैं तुमने पढ़ा होगा, ऋण आयन, धन आयन। तो जैसे ऋण आयन तुम्हारे हो गए, मान लो सी ओ थ्री हो गया है ना, सी ओ थ्री हो गया, एस ओ फोर हो गया, ये सब में माइनस टू आवेश होता है। सी एल हो गया है ना, एच सी एल बनाते हैं ना, ये सब ये ऋण आयन हो गए, ये याद होंगे तो सूत्र बनाना भी आसान हो जाता है। धन आयन धातुएं में होती हैं, जैसे एन ए हो गया, ये प्लस एक आयन रखता है, पोटेशियम हो गया प्लस एक आयन रखता है, कैल्शियम हो गया प्लस टू आयन रखता है, ठीक है, मैग्नीशियम हो गया प्लस टू आयन रखता है, जिंक हो गया ये भी प्लस टू आयन रखता है। तो इस तरीके से ये सारे होते हैं। अब यही मिलकर के फॉर्मूला बनाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर द्विविस्थापन का मतलब समझ लिए कि भाई कोई पदार्थ ए बी मान लो है और प्लस में कोई पदार्थ मान लो बी सी है, ये दोनों मिलकर के क्या बनाएंगे, ए जो है इसके अधातु से रिएक्शन करेगा निगेटिव से, ये वाला पॉजिटिव होगा हमेशा, ध्यान देना, ये पॉजिटिव होगा, ये निगेटिव होगा, ये निगेटिव आयन रखेगा। तो इधर वाला पॉजिटिव आयन इधर वाले निगेटिव आयन से अभिक्रिया करेगा, यानी ए सी बना लेगा, और प्लस में भैया इधर वाला आ, क्या है निगेटिव आयन इधर वाले के पॉजिटिव से करेगा, यानी बी सी बी बी बना लेगा। तो ये बी बी हो गया इस तरीके से। तो ये द्विविस्थापन अभिक्रिया हो गई, मतलब इनका आदान प्रदान होगा, इनका धनायन और ऋणायन का, ठीक है। तो ये हो गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, वियोजन अभिक्रिया। वियोजन का मतलब हो जाता है भैया वियोग होना, टूटना, ये तो पता ही होगा, टूटना, इसका उल्टा कर दो, बस इसका उल्टा कर दो, मतलब ये जब टूट करके इतने पदार्थ बना ले, ठीक है। विस्थापन अभिक्रिया, विस्थापन का मतलब है भैया दूर भगाना, क्या होगा, दूर भगाना। अब दूर भगाना मतलब भैया जब कोई ताकतवर चीज होती है वो अपने से दूर किसको भगाती है, कम ताकतवर को, सिंपल। तो जब भाई कम ताकत रखेगा कोई तो उसको दूर भगा देगा, है ना, दूर भगाएगा कम ताकत वाले को। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, आयरन को देखो यहाँ पर एल्युमिनियम भगा रहा है और इससे इसका ऑक्सीजन छीन ले रहा है एल्युमिनियम। तो यहाँ पर विस्थापन अभिक्रिया होगा, यहाँ पर विकल्प number D is the correct answer. आगे है आपका तीसरा अभिक्रिया जिसमें आयनों के विनिमय यानी अदला बदली से नए यौगिक बनते हैं कहलाती है। भैया अदला बदली मैंने बताया ना, तो आदान प्रदान, अदला बदली का मतलब आदान प्रदान, अदला बदली का मतलब द्विविस्थापन अभिक्रिया। तो आई होप आप तो समझ गए होंगे, मैंने पहले बताया। आगे यहाँ पर आता है भैया चौथे नंबर का क्वेश्चन, कार्बन को वायु में जलाने पर कार्बन डाइऑक्साइड का बनना उदाहरण है, किसका उदाहरण है? तो यहाँ पर सिंपल है, जो बोल रहा है उसको लिख लो कि भाई कार्बन है उसको हम वायु के साथ जला रहे हैं तो भैया कार्बन डाइऑक्साइड बनता है। अब यहाँ पर बता दो कोई पदार्थ ए है, कोई पदार्थ बी रिएक्ट कर रहा है और यहाँ पर बना रहा है ए बी, एकल पदार्थ बना रहा है, मतलब दो जो पदार्थ हैं वो मिलकर के कोई एक पदार्थ बना रहे हैं, तो वहां पर कौन सी होगी भैया? संयोग हो रहा है। संयोग का मतलब भैया संयोजन अभिक्रिया हो गई। हाँ भैया बहुत सही बताए, तो ये संयोजन अभिक्रिया हो गई, बिल्कुल सिंपल है, आई होप समझ गए होंगे। आगे बढ़े, पांचवा है जिंक और एच टू एस फोर की रिएक्शन होती है, तो जिंक सल्फेट और हाइड्रोजन गैस बाहर हो रही है, अभिक्रिया है भैया, वियोजन अभिक्रिया यहाँ पर नहीं, विस्थापन अभिक्रिया हो गई, वियोजन नहीं विस्थापन। क्यों अब भैया क्यों विस्थापन हुई बताओ तो सही। तो इसका देखो यहाँ पर जिंक अकेला है, अब यहाँ पर सक्रियता श्रेणी याद करने की जरूरत है, मैं तुमको बताए दे रहा हूँ, कोई नहीं बताता पहले चैप्टर में, लेकिन बता रहा हूँ ताकि आगे प्रॉब्लम ना हो, इसको याद कर लेना बस। भैया potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, ठीक है, लेड यानी PB, hydrogen, copper, mercury, silver AG, gold AU, इधर छोटा हो गया। तो अब ध्यान देना, ये ऊपर वाले जो हैं ये ज़्यादा रिएक्शन है, इधर मतलब बहुत अधिक रिएक्शन है, बहुत ताकतवर है, इधर ताकत ज़्यादा होगी और इधर जैसे जैसे आते जाओगे इधर कम ताकत होती जाएगी। क्या होगी? कम ताकत होती जाएगी। अब यहाँ पर तुम ध्यान देना कि भाई ज़्यादा ताकतवर जो पदार्थ होता है वो अपने से कम ताकतवर पदार्थ को हमेशा क्या करता है, दूर भगा देता है। भाई सिंपल समझो, कोई अधिक ताकतवर स्टूडेंट है, कोई कम ताकतवर है, तो भाई जो अधिक ताकतवर है वो उसके बैग को, सामान को कुछ भी लिया रहता है, परेशान करके छीन लेता है। सेम यहाँ पर भी इसी तरीके से होता है। तो यहाँ पर देखोगे जिंक अधिक ताकतवर है क्योंकि ये ऊपर है, देखो यहाँ पर हाइड्रोजन से, हाइड्रोजन कहाँ पर है, यहाँ पर है हाइड्रोजन, और जिंक कहाँ पर है देखोगे ये यहाँ पर है भैया, तो ये जिंक ऊपर है, अधिक ताकतवर है, तो हाइड्रोजन को दूर भगा दिया, ये देखो दूर भग गया हाइड्रोजन, और जिंक इसका जो एस ओ फोर है आयन, इसको छीन लिया, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया भैया, यहाँ पर सिंपल सा विस्थापन अभिक्रिया हो गई। आगे बढ़ते हैं, छठवां, निम्नलिखित में से कौन सी एक दहन अभिक्रिया है। दहन का मतलब होता है भैया जहां पर ऊष्मा एवं प्रकाश हो, तो यहाँ पर ये यहाँ पर दिया ही गया है, तो ये वाला आपका करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़े, आगे हमारा आता है सातवां, B A C L two N A two S four, तो बी ए एस फोर बनता है, एन ए सी एल बनता है। अब यहाँ पर मैं सूत्र बनाना भी तुमको सिखा दूंगा, ठीक है, कैसे। सबसे पहले देखोगे कि भाई जो हमारा बी ए धन आयन में बात कर रहा हूं, बी ए है वो प्लस टू आवेश रखता है, क्या रखता है, प्लस टू आयन रखता है, आवेश बोलो चाहे आयन, ठीक है, प्लस टू रखता है। और जो हमारा सी एल है, सी एल है वो माइनस एक रखता है। इसी तरीके से इसमें आ जाओ, जो हमारा एन ए है, ये धातु मैं बता रहा हूँ, धातु प्लस एक आवेश रखती है ये सोडियम धातु, और एस ओ फोर जो है वो माइनस टू आयन रखता है, ठीक है, माइनस टू आयन रखता है। अब ये दोनों जब मिलते हैं तो देखोगे N A two S O four लिखा गया है। क्यों? क्योंकि भाई माइनस दो को डाइल्यूट करने के लिए, भरने के लिए, पूर्ण बनाने के लिए हमको दो ठो सोडियम लेना पड़ेगा, यानी एन ए प्लस और एन ए प्लस दो ठो लेना पड़ेगा, है ना, प्लस करके हम बनाएंगे तब हम एस ओ फोर को टक्कर दे पाएंगे, मतलब माइनस टू को। तो माइनस टू जो है वो प्लस प्लस से मर जाएंगे, दो प्लस से, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं कि भाई सोडियम जो है टू हो गया और यहाँ पर एस ओ फोर हो गया, तो इसका फार्मूला हो जाता है सोडियम सल्फेट। इस तरीके से फार्मूला बनता है, ये आपका बेरियम क्लोराइड हो जाता है। अब यहाँ पर देखोगे भैया कैसे बना, फिर B A C L two कैसे हो गया, तो बताता हूँ ना, सबर सबर सबर। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि जो हमारा बी ए है वो सी एल से अभिक्रिया कर, तो भाई जो सी एल है वो माइनस ए का बेस रख रहा है यहाँ पर निगेटिव आयन, तो भाई हमें दो ठो पूर्ण करने के लिए सी एल को दो ठो लेना पड़ेगा। तो सिंपल हम किए कि भैया बी ए जो है वो प्लस टू रख रहा है और इसकी रिएक्शन हमें सी एल से करवाना है, तो हमने सी एल भी भैया दो कर दिया, तो भाई ये दो मर गए, इसके दो मतलब यहाँ पर दो आ गया, तो ये आ गया B A C L two बन गया। I hope अब आप लोग समझ चुके होंगे। चलो अभिक्रिया किस प्रकार की है बताओ जल्दी। तो यहाँ पर देखोगे भैया, मैं यहाँ पर थोड़ा सा कलर चेंज करके तुमको बताने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर तुम देखोगे कि बी ए जो है इसके एस ओ फोर से रिएक्शन कर रहा है, यहाँ पर ध्यान दो, और जो सोडियम है वो इसके इस क्लोरीन से अभिक्रिया कर ले रहा है, देख लो, ठीक है। तो मतलब अदला बदली कर रहे हैं दोनों, यहाँ पर दोनों ताकतवर हैं, तू मेरा कुछ छीनेगा तो मैं भी तेरा कुछ छीन लूंगा, यह वा-, ये वाला काम यहाँ पर हो रहा है। मतलब समझ रहे हो, दोनों ताकतवर हैं, तू मेरी बाइक छीनेगा तो मैं तेरी कार छीन लूंगा, तू मेरी साइकिल छीनेगा तो मैं तेरा बैग छीनूंगा, मतलब मैं ले लूंगा कुछ ना कुछ। तो भैया इसने बेरियम जो है इससे सल्फेट आयन छीना और सोडियम भी इससे क्लोरीन आयन छीन लिया, ठीक है। तो यहाँ पर अदला बदली हो गई, तो भैया यहाँ पर हो गया द्विविस्थापन अभिक्रिया। क्या हो गया यहाँ पर? द्विविस्थापन अभिक्रिया, ठीक है। आगे बढ़ जाएं, आगे आता है आठवां, F E two O three plus two A L, तो ए एल टू ओ थ्री बनता है और टू एफ ई बनता है। अब यहाँ पर सिंपल है भैया, एफ ई जो है अकेला हो गया, ये देखो यहाँ पर ये अकेला हो गया, तो अकेला हो गया तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया हो गई बताओ भाई? जो एल्यूमिनियम है वो ज-, ज़्यादा ताकतवर है, मैंने पीछे बताया भी। यहाँ पर देखो जो एल्यूमिनियम है वो कहाँ पर है, ये यहाँ पर एल्यूमिनियम है, कहाँ पर है देखो यहाँ पर, ये यहाँ पर एल्यूमिनियम है, ठीक है। और यहाँ पर आयरन कहाँ पर है, इसके नीचे है, तो ये आयरन कम ताकतवर हुआ। आयरन अगर कम ताकतवर होगा तो एल्यूमिनियम जो है उसको हटा देगा उसके आयन से। तो देख सकते हो यहाँ पर एल्यूमिनियम बिल्कुल वैसा ही कर रहा है कि ये एल्यूमिनियम पहले अकेला था, इसके ऑक्सीजन को इसने ले लिया तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना लिया, और आयरन को इसने क्या किया, दूर भगा दिया यहाँ पर, देख लो। तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया हुई, विस्थापन अभिक्रिया हो गई, ठीक है, समझ में आ चुका होगा। आगे बढ़े, आगे आता है नौवां रासायनिक समीकरण B A C L two और H two S O four में B A S O four H C L बनता है, किस प्रकार की अभिक्रिया है? योगात्मक, निराकारात्मक अभिक्रिया और क्षेपण अभिक्रिया। अब देखो यहाँ पर योगात्मक तो होगी नहीं, योगात्मक मतलब हो जाता है हमारा संयोजन, संयोजन तो यहाँ पर बिल्कुल कतई नहीं होगी, नहीं होगी ना, संयोजन का मतलब होता है जुड़ना मिलना, तो ये तो होगी नहीं, तो विकल्प ये काट दो। अब हमको नहीं आ रहा, इनमें से कोई नहीं भी हो सकता है, या ये या ये हो सकता है। निराकरण अवक्षेपण, इनमें क्या होगा? निराकरण होगी नहीं, अवक्षेपण अभिक्रिया यहाँ पर सही हो जाएगी। अवक्षेपण अभिक्रिया होती क्या है एक्चुअली में भाई, जो हमारी द्विविस्थापन अभिक्रिया होती है उसमें अवक्षेप भी बनता है। क्या होता है? द्विविस्थापन। अब यहाँ पर तुम ध्यान से देखोगे तो द्विविस्थापन भी हो रही है भाई। बी ए जो है एस ओ फोर से रिएक्शन कर लिया तो B S O four बना लिया यहाँ पर, है ना। और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है इसने क्या किया, इसके क्लोरीन से अभिक्रिया कर लिया और यहाँ पर बना लिया हाइड्रोजन क्लोरीन, है ना, हाइड्रोजन क्लोराइड कह लो, ठीक है। तो ये हो गया, तो भाई ये हो गया करेक्ट आंसर। आगे बढ़े तो ये वाला आपका सही आंसर हो जाता है। चलो आगे बढ़ते हैं। दसवां क्वेश्चन कहता है भैया यहाँ पर, दसवां क्या कहता है कि दी गई अभिक्रिया S O two plus H two S, तो यहाँ पर एच टू ओ बनता है, थ्री एस बनता है, में अपचायक है। जल्दी बताओ कौन सा अपचायक हो जाएगा। तो यहाँ पर अपचायक मतलब भैया होता है सिंपल सा अपचायक की ऑक्सीजन को जो सोख ले, कौन सोख रहा है यहाँ पर, तो भैया एच टू एस, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा एच टू एस, ठीक है। क्यों? क्योंकि एच टू एस में देखोगे तो यहाँ पर एच टू ओ बन रहा है, देख रहे हो ना, ये ऑक्सीजन को ले लेता है इससे S O, S O two यानी सल्फर डाइऑक्साइड गैस से, और यहाँ पर केवल सल्फर गैस, यहाँ पर सल्फाइड बचता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पर ग्यारह नंबर निम्नलिखित अभिक्रिया में ऊष्माशोषी अभिक्रियाएं हैं। तो ऊष्माशोषी का मतलब क्या होता है, जिसमें हमें ऊष्मा यानी देनी पड़े। तो यहाँ पर ध्यान देना, ऐसी अभिक्रियाएं होती हैं ऊष्माशोषी जो ऊष्मा को क्या करती हैं, सोखती हैं, कह लो क्या करती हैं, सोखती हैं। तो सोखती मतलब ऊष्माशोषी हुई। तो भैया कौन सी अभिक्रिया होगी, देखो सल्फ्यूरिक अम्ल का तनुकरण, शुष्क बर्फ का ऊर्ध्वपातन। तो यहाँ पर आपका ये वाला विकल्प तो मुझे लग रहा है ये सही है, ठीक है। दूसरा वाष्प का संघनन, ये नहीं होगा, यहाँ पर होगा जल का वाष्प में परिवर्तन, ये होगा। तो यहाँ पर ये विकल्प भी गलत, ये दो विकल्प सही है। अब भैया कैसे सही है ये भी थोड़ा जान लो, कैसे सही है। देखो जो शुष्क बर्फ होता है, ऊर्ध्वपातन का मतलब क्या होता है, सिंपल सा, कोई पदार्थ मान लो ठोस है, वो सीधा क्या है, गैस में बदल जाता है, सॉरी कोई पदार्थ ठोस से सीधा गैस में बदल जाए उसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन। कोई भी पदार्थ होता है तीन स्टेट, तीन अवस्था में पाया जाता है, एक तो वो होता है ठोस, है ना, एक होता है हमारा क्या, फिर उसके बाद बनता है गैस, सॉरी यहाँ पर द्रव, फिर उसके बाद बनता है द्रव के बाद गैस, ठीक है, तो यहाँ पर बनता है गैस। तो अब यहाँ पर होता है भैया जब ठोस से सीधा कोई चीज गैस में बदले, भाई कोई लोहा है उसको तुम हीट दोगे तो वो पहले क्या है पिघल जाएगा, पिघली हुई अवस्था में प्राप्त होगा, मतलब द्रव बनेगा। फिर और ज्यादा हीट दोगे तो फिर वो सीधा गैस बन जाएगा, उड़ जाएगा। तो यहाँ पर लेकिन यहाँ पर सीधा ठोस से जब गैस कोई चीज बनता है उसको बोलते हैं ऊर्ध्वपातन। अब शुष्क बर्फ भाई उसमें जब उष्मा जाती है, गर्म होता है तो वो क्या है सीधा गैस में बदल जाता है, तो ये हो गया। और यहाँ पर जल का वाष्प में परिवर्तन, जब भाई सूर्य का प्रकाश पड़ता है धरती में, धरती गर्म होती है, पानी गर्म होता है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है जल गर्म हुआ, उसके बाद सीधा वो रात को वाष्प में बदल जाता है, जो सुबह ओस पड़ी होती है देखोगे तो है ना हर जगह मिल जाती है, तो ये हो जाता है। आगे बढ़े, आगे आता है बारह, तो बारह यहाँ पर कहता है रासायनिक अभिक्रिया F E C L three iron chloride कह लो, ठीक है, यहाँ पर क्या है आयरन क्लोराइड, यहाँ पर एक्चुअली में ये है फेरिक क्लोराइड। जब जल से अभिक्रिया करता है तो ये कोई पदार्थ ओ आई है, तो हमें बताना है ये पदार्थ F E C L two बनता है, एच टू एस फोर बनता है और एच सी एल बनता है। F E C L two मतलब भैया हो गया आपका आयरन क्लोराइड या फिर फेरस क्लोराइड, और दूसरा यहाँ पर हाइड्रोजन सल्फेट बनता है जिसको बोलते हैं यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल, और यहाँ पर हाइड्रोजन क्लोराइड जिसको क्लोरिक अम्ल बोलते हैं, ये बनता है। अब हमें बताना है कि ओ आई क्या है यहाँ पर, तो ध्यान से देखोगे अगर तो भैया यस विकल्प देखो सबसे पहले S two S, S O two और सी एल टू दिया है, तो यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा एस ओ टू। अब यहाँ पर क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ पर एस ओ फोर देखो मिल रहा है, तो यहाँ पर एस ओ टू ही होगा, ठीक है, यानी सल्फर डाइऑक्साइड गैस, तभी तो एच टू एस फोर बन पाएगा। आगे बढ़ते हैं, तेरह है लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, सही उत्तर पर निशान लगाइए। तो भैया यहाँ पर सीधा है, हमें ये देखना ही नहीं है। सबसे पहले हम लेंगे लौह चूर्ण, मतलब एफ ई ले लेंगे, उसमें क्या बोला है भैया तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल उसमें डाल देंगे, दोनों की रिएक्शन करवाएंगे, रिएक्शन हुई तो भैया हमें प्राप्त होगा F E C L three plus आपका हो जाएगा हाइड्रोजन गैस बाहर हो जाएगी। तो यहाँ पर आयरन क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस बनता है। विकल्प number A is the correct answer. चौदह है यहाँ पर निम्न में से कौन एक संयोजन अभिक्रिया नहीं है, भैया बताइए जल्दी क्या है। तो यहाँ पर संयोजन अभिक्रिया नहीं है, सिंपल सा बताना है नहीं है। यहाँ पर संयोजन का मतलब बिल्कुल सिंपल है, एक तो यहाँ पर ढूंढ लो, यहाँ पर ये एक है, ये सिंगल है और ये सिंगल है, तो यहाँ पर विकल्प एक ही तो होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सी अभिक्रिया नहीं होगी, जल्दी बताओ कौन सी अभिक्रिया नहीं होगी। Z N F E S four, Z N S four और एफ ई बनता है, मतलब जिंक जब आयरन सल्फेट से अभिक्रिया करता है तो जिंक सल्फेट और आयरन बनता है, ठीक है, ये तो हो जाएगी क्योंकि जिंक आयरन से अधिक ताकतवर होता है, सक्रियता श्रेणी तुमने पढ़ी होगी। यहाँ पर एल्यूमिनियम ये वाला नहीं होगा, क्यों नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर अगर सक्रियता श्रेणी तुम देखोगे तो पोटेशियम, सोडियम, फिर उसके बाद कैल्शियम, मैग्नीशियम, फिर उसके बाद आता है एल्यूमिनियम।
जिंक, ठीक है, फिर आयरन। अब यहाँ पर ध्यान दो क्या है, यहाँ पर ध्यान दो, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम, इसमें ज़्यादा ताकतवर कौन है, मैग्नीशियम है। लेकिन यहाँ पर एल्यूमिनियम को बाहर रखा है और एल्यूमिनियम से मैग्नीशियम के पदार्थ एस ओ फोर को छिनवा रहा है कुछ भी सामान। तो भाई मैग्नीशियम ज़्यादा ताकतवर है, एल्यूमिनियम तो मैग्नीशियम, तो मैग्नीशियम इसको देगा ही नहीं क्योंकि ज़्यादा ताकतवर है। तो भाई ये विकल्प नहीं होगा, ये आपका सही आंसर है, ठीक है। आगे बढ़े, चलो इनको देखने की जरूरत नहीं। आगे सोलह है, बरसात के मौसम में कापर पर हरी परत किसके निर्माण के कारण होती है? तो यहाँ पर याद रखना विकल्प number C, C U C O three dot C U O H, यहाँ पर मतलब कापर कार्बोनेट और कापर हाइड्रोक्साइड के कारण, इंटू कापर हाइड्रोक्साइड, ये कापर हाइड्रोक्साइड का सूत्र है। ओ एच, इसको याद कर लो, ये नेगेटिव आयन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड का फार्मूला बनाना है, एन ए जो रखता है प्लस ए का बेस रखता है, ओ एच भी माइनस ए का बेस रखता है, दोनों प्लस माइनस मर जाएंगे तो एन ए ओ एच बन जाएगा, और इसको बोलते हैं सोडियम, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्साइड, तो हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड। सूत्र इसी तरीके से बनता है, ठीक है। तो ये हो गया। आगे बढ़े, सत्रह, निम्नलिखित अभिक्रिया एक उदाहरण है। भैया अभिक्रिया किसका उदाहरण है, जल्दी से बताओ जी। यहां पर आप ध्यान देना कि भाई N H three ammonia hydride दिया गया है, ठीक है, एन एच थ्री यूरिया का सूत्र होता है, एन एच टू होता है उसका तो, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन है एक्चुअली में ध्यान देना, फाइव ओ टू, तो यहाँ पर एन ओ और एच टू ओ हो रहा है, तो विस्थापन अभिक्रिया यहाँ पर, विस्थापन अभिक्रिया, आ, या, हाँ विस्थापन अभिक्रिया यहाँ पर हो रही है, ठीक है। तो रेडॉक्स संयोजन उदासीनीकरण, तो यहाँ पर कौन सी अभिक्रिया हो जाएगी जल्दी से बताओ यहाँ पर। तो यहाँ पर विस्थापन रेडॉक्स तो यहाँ पर हो रही है क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ रहा है ना, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन जुड़ रहा है, देख सकते हो नाइट्रोजन में ऑक्सीजन जुड़ रहा है इस ऑक्सीजन से, ठीक है, जाकर। अरे यार मैं कलर चेंज कर लूँ थोड़ा तो तुम्हारे समझ में आए, ठीक है, रुको कलर चेंज करता हूँ, ठीक है, तो तुम्हारे आराम से समझ में आएगा। अब यहाँ पर देखोगे एक ऑक्सीजन जा करके ये यहाँ पर जुड़ रहा है नाइट्रोजन में, ये नाइट्रोजन यहाँ पर आ गया, तो ये वाला तो विकल्प सही है। विस्थापन अभिक्रिया हो रही है या नहीं जल्दी से बताओ। तो यहाँ पर देखोगे इसके ऑक्सीजन को ये ले ला, ले ले रहा है नाइट्रोजन, और यहाँ पर हाँ हो रही है, ठीक है। तो ये पहला और दूसरा विकल्प इज द करेक्ट आंसर, विकल्प नंबर ए, ठीक है, समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अठारह, निम्नलिखित में से ऊष्माक्षेपी प्रक्रम है। ऊष्माक्षेपी का मतलब है जब कोई अभिक्रिया हो और बर्तन गर्म पड़ जाए, ऊष्मा निकले, हीट निकले, हीट जनरेट हो, है ना, मतलब गर्माहट हो। तो भैया जल की बिना बुझे से अभिक्रिया, हाँ जी बिल्कुल, इसको तुमने पढ़ा भी होगा कि जो जल होता है एच टू ओ होता है, इसकी अभिक्रिया जब बिना बुझे, वह चूना का सूत्र क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड, इसको कैल्शियम ऑक्साइड बोलते हैं। इसकी जब अभिक्रिया होती है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, और यहाँ पर भैया प्लस में हमें हीट मिलती है, हीट मतलब भैया ऊष्मा मिलती है, तो ये तो सही विकल्प हो गया आपका, ठीक है।
और यहाँ पर एक अम्ल का तनुकरण, हाँ जी बिल्कुल, जब अम्ल का तनुकरण करोगे, कोई एसिड लिए उसमें पानी मिलाओगे, कोई चीज मिलाओगे तो वो और गर्म पड़ेगा, फिर बाद में भले ठंडा हो थोड़ा, तनुकरण, तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया हो जाती है। आगे बढ़ें, चलो समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखो कपूर यानी क्रिस्टलीकरण को ऊर्ध्वपातन, जो कपूर होता है तुम देखोगे, वो देखोगे कुछ दिन बाद, कुछ दिन रख कर देख लेना, कपूर को रख दोगे वो ठोस तो होता है, गट्टी दिखती है व्हाइट व्हाइट, लेकिन कुछ दिन बाद देखोगे वहां पर कुछ बचता ही नहीं, वो सीधा उड़ जाता है। अब बोलोगे भैया उसका कोई चीज नहीं बचता, ये क्यों? क्योंकि उसका ऊर्ध्वपातन हो जाता है। मैंने बताया ना ऊर्ध्वपातन का मतलब क्या होता है, जब कोई भी चीज भैया यहाँ पर क्या हो जाती है, सीधा क्या है, सीधा ठोस से सीधा किसमें बदल जाती है, सीधा गैस में बदल जाती है, उसको ऊर्ध्वपातन बोलते हैं। तो मैं समझाते चल रहा हूं साथ में, तो ये ध्यान देना। आगे है यहाँ पर जंग का रासायनिक सूत्र है, तो जंग का रासायनिक सूत्र क्या हो जाएगा, F E two O three into ten H two O, ये वाला आपका सही है, ठीक है। तो आपका विकल्प number C is the correct. आगे बीसवां है, एक तेल के नमूने को लंबे समय तक संग्रहण करने के लिए निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाएगा सकता है। तो यहाँ पर देखो कोई भी चीज हमें सुरक्षित रखने के लिए, संग्रहित करने के लिए कम क्रियाशील, जो लड़ाई ना करे भाई, जो भड़कीला ना हो, उसी को तो हम उसके साथ रखेंगे। जैसे चिप्स वगैरह देखोगे, पढ़े होंगे कि भाई चिप्स वगैरह बनाने वाली जो कंपनियां हैं वो जो चिप्स फूला हुआ होता है उसमें नाइट्रोजन गैस भर देती है। क्यों भर देती हैं? ताकि वो चिप्स खराब ना हो। लेकिन हम लोग क्या समझते हैं कि भाई ये बड़ा सा दिखे इसलिए भरती है, ये गैस भरी होती है। ऐसी बात नहीं है, ताकि वो खराब ना हो सके, उसमें ऑक्सीजन ना जाए, क्योंकि ऑक्सीजन गैस ऐसी है जो कि सभी चीज़ों से रिएक्शन कर लेती है ना। तो यहाँ पर ऑक्सीजन ही सब कुछ खराब कर देती है, खाना वगैरह जो महक जाता है सब कुछ, ठीक है। इसलिए फ्रिज में रख देते हैं ताकि क्रिया धीमी पड़ जाए। फ्रिज ठंडा होता है तो जो अभिक्रिया की दर होती है वो धीमी पड़ जाती है। तो यहाँ पर आपका कार्बन डाइऑक्साइड या ऑक्सीजन, यहाँ पर ऑक्सीजन दिया है होगा ही नहीं, जहाँ पर ऑक्सीजन मिल रहा है काट दो सबसे पहले। कार्बन डाइऑक्साइड, हीलियम, हीलियम या नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड भी ज़्यादा रिएक्टिव होती है, काट दो। हीलियम या नाइट्रोजन, हीलियम या नाइट्रोजन, तो ये वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। ये देखो, हाँ यार यही सही है। आगे श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, जल्दी बताओ, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया? भैया सिंपल सा है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होगी। जब हमारा श्वसन का मतलब होता है जब हम खाना खाते हैं, हम जब जीवित रहते हैं वही श्वसन है। तो भाई हमेशा इसमें क्या है, जब खाना खाएंगे कुछ अगर टुकड़ों में टूटेगा भोजन तो उसमें हमेशा हीट जनरेट होती है, तो यहाँ पर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है जो श्वसन होती है। आगे बढ़ते हैं, फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग होता है। एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा भाई, वीडियो बनाते बनाते ना मेरी ये आंख जो है एक्चुअली में इसमें खुजली होने लगती है, इसलिए चश्मा लगाता हूँ। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि भैया चश्मा आपके ऊपर अच्छा नहीं लगता, जानता हूँ, लेकिन अच्छे के लिए क्या करें, अब हैंडसम तो दिखना नहीं है, तो भाई ऐसे लगा लेते हैं थोड़ा सा तो आराम मिलता है, ठीक है। थोड़ा सा लाइट कम हो जाती है और थोड़ा लाइट डाइल्यूट जैसे लगती है तो आराम मिलता है, नहीं तो लाइट चारों तरफ होते होते ना, मतलब बनाते बनाते वीडियो भाई चश्मा मतलब क्या बताऊँ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये तो फेरस सल्फेट रंग का रंग होगा, तो हरा लाल भूरा, तो क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। फेरस सल्फेट, आयरन सल्फेट, ये मुझे कमेंट करना, ये मुझको कंफ्यूज कर रहा है, क्या होगा? भूरा होगा, ठीक है, हाँ भूरा ही होगा, लाल तो हो नहीं सकता, हरा हो सकता, हाँ हरा होगा, हरा होगा, ठीक है। तो देख लेना हरा आपका सही आंसर होगा। इसका चेक करके मुझे कमेंट करना कि भैया ये आंसर सही हो, क्योंकि कभी-कभी हो जाती है कन्फ्यूजन, बन नहीं दिमाग से उतर गया, ठीक है। आगे तेईसवां है, साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण? भैया उष्मा शोषी या उष्मा छेपी? उष्मा छेपी होगी और कोई अभिक्रिया नहीं होगी। अब बोलोगे क्यों भैया, कंपोस्ट मतलब खाद, ठीक है। अब ये जो खाद बनती है, देखना तुम, जो खाद होती है, घूरा होता है, फेंको कभी गोबर भैंस का, मैं फेंका हूँ, ठीक है, तो उसमें जब फेंका हुआ होता है उसके नीचे कभी हाथ डालना या खोदोगे हाथ डालना, वो हमेशा गर्म मिलेगा। आगे है यहाँ पर 24, लाल तप्त आयरन पर जलवाष्प प्रवाहित करने पर कौन सा यौगिक प्राप्त होता है? तो लाल तप्त आयरन पर जब हम जलवाष्प प्रवाहित करते हैं, तो यहाँ ध्यान देना, जब आयरन होता है सिंपल सा है, उसका जब वाष्प के साथ पानी के जो वाष्प यानी भाप होता है, एक्वस फॉर्म होता है, उसके साथ रिएक्शन होता है, तो भैया यहाँ पर क्या बनता है, आयरन यहाँ पर बन जाता है एफ ई, ठीक है, थ्री ओ फोर, जंग, जंग लगता है ना लोहे में, जंग। कौन सा विकल्प सही होगा? विकल्प नंबर ये, ठीक है। आगे बढ़ें, जब सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, तो ये वाला बनता है एक्चुअली में जब भाप से होता है, जब जंग लगता है या फिर टू ओ थ्री होता है। तो आगे यहाँ पर जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पाद बनता है? तो यहाँ पर हम देखेंगे नहीं, सही से जल्दी से बना लेंगे। सोडियम हाइड्रोक्साइड लेंगे भैया, ये हो गया हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड, मैंने पहले बताया ना फार्मूला बनाना, एन ए ओ एच। क्यों? क्योंकि हमारा एन ए जो है वो प्लस ए का आवेश रखता है और ओ एच जो है वो माइनस एक रखता है, प्लस माइनस मर जाएंगे, एन ए ओ एच बन जाएगा, सोडियम इसको बोलते हैं, हाइड्रोक्साइड इसको, तो ये हो गया सोडियम हाइड्रोक्साइड, सिंपल, ठीक है। जिंक से अभिक्रिया करता है, जिंक का फार्मूला जेड एन होता है और जिंक प्लस टू आवेश रखता है। ध्यान देना, मैं आवेश यहाँ पर थोड़ा लिख दूँ ताकि तुम्हें सूत्र बनाने में आसानी हो। तो यहाँ पर इनकी अभिक्रिया होगी तो ये जेड एन इससे अभिक्रिया करेगा, तो यहाँ पर क्या बना लेगा, सोडियम जिंकेट एक्चुअली में बन जाएगा। क्या बनेगा, सोडियम जिंकेट। तो एन ए, क्योंकि यहाँ पर और कोई रिएक्शन ही नहीं हो रहा, ठीक है, N A to Z N, ठीक है, ओ टू ये बनाएगा और हाइड्रोजन गैस, तो यहाँ पर हो जाएगा सोडियम जिंकेट ये, ठीक है, डी नंबर सही है। आगे बढ़ें, दूध से दही बनना कैसा परिवर्तन है? भैया ये तो रासायनिक परिवर्तन याद ही होगा। आगे 27, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ बिना ज्वाला के जलता है? पहला विकल्प है मोमबत्ती, किरोसिन, कोयला, मीथेन गैस। भाई जो ज्वाला, जो आग देखोगे दिखती है ना, वो नहीं होती मतलब। तो वहां पर सिंपल सा है भैया, कोय-, कोयला जो होता है ये बिना ज्वाला का होता है, ये क्या है, धधकता है केवल, क्या है, धधकता है।
ऐसे याद कर लेना, धधकता है जो कोयला होता है, देखोगे ज्वाला होती है क्या इसमें? नहीं ना, केवल ये आग इसमें रहती है बस, वो ज्वाला जो होती है, मैं जो बोलना चाह रहा हूँ समझ रहे हो, ठीक है विनोद। आगे, आलू चिप्स की थैली में कौन सी गैस भरी जाती है? मैंने पहले ही बताया, नाइट्रोजन गैस। ऑक्सीजन तो भर नहीं सकते, हीलियम नहीं भरते, मीथेन भी, ये सबसे कम रिएक्टिव यही भरते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे है, सिल्वर क्लोराइड का रंग क्या होगा? भैया लाल, हरा, भूरा, ये हो सकता है या ये, तो यहाँ पर ये होता है, ठीक है, तो ये तीनों विकल्प नहीं होंगे। तीसवां है, जब मैग्नीशियम फीता को जलाया जाता है तो उत्पन्न आग की लौ होती है। तो मैग्नीशियम फीता को जब जलाते हैं तो उत्पन्न आग की लौ, मैग्नीशियम जो होती है रिबन, इसको जब जलाते हैं तो क्या है यहाँ पर, जल्दी बताओ, नीली पीली, ये तो होगा ही नहीं, क्या होगा, क्या ये लग रहा है, लाल हो ही नहीं सकता, चमकीला, ठीक है, ये होगा। निम्नलिखित में से कौन द्विविस्थापन अभिक्रिया है? तो जल्दी बताओ। ये तो संयोजन हो गई, होगा नहीं, पहले ये भी संयोजन होगा नहीं, ये भी संयोजन होगा नहीं, यही होगा द्विविस्थापन अभिक्रिया, ठीक है, विकल्प नंबर सी। बत्तीस है, जिंक और कॉपर सल्फेट, जब अभिक्रिया करते हैं जिंक सल्फेट और कॉपर बनता है, यहाँ पर हो गया भैया विस्थापन अभिक्रिया ना, सिंपल, संयोजन होगा नहीं क्योंकि एकल पदार्थ नहीं बन रहा है, कट गया। अब यहाँ पर विस्थापन अभिक्रिया, द्विविस्थापन होगा नहीं क्योंकि आयन यहाँ पर इसके साथ कोई आयन है ही नहीं है। वियोजन हो, यहाँ पर दो है, यहाँ पर भी दो है, हो ही नहीं सकता, सिंपल यही होगा विस्थापन अभिक्रिया। क्यों? क्योंकि देखोगे जो ये इसका जेडन है, ठीक है, इसका जो जेडन है ये एस ओ फोर के साथ रिएक्शन कर ले रहा है, ये कॉपर को दूर भगा दे रहा है, यहाँ पर देखोगे ध्यान से तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, लौह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? जो लोहे का चूर्ण होता है उस पर जब तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालते हैं, सिंपल सा रिएक्शन करवाओ ना, चलो करवा दें रिएक्शन, चलो करवाते हैं रिएक्शन। तो जो हमारा एफ ई होता है, लौह चूर्ण होता है, ठीक है, उस पर क्या बोला है, तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो भैया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डाल दो। मैंने पीछे ये वाला क्वेश्चन सॉल्व भी करवाया है, मुझे बताना आगे में रिएक्शन, ठीक है। तो एच सी एल की अभिक्रिया हो गई, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बनेगा जल्दी बताओ, क्वेश्चन मार्क लगाए दे रहा हूँ, मुझे बताना जल्दी से क्या बनेगा, ठीक है। यहाँ पर कौन सा विकल्प सही होगा एक क्वेश्चन, क्योंकि पीछे इसको मैंने बताया है, कमेंट करके मुझे जरूर बताना क्या करना है, इसका कमेंट करना है। आगे बढ़ते हैं, लोहा को जिंक से लेपित करने की क्रिया को कहते हैं। देखो संक्षारण तो बिल्कुल भी नहीं कहेंगे, संक्षारण तो होता है जो लोहा नष्ट होता है, खराब होता है, उस विधि को कहते हैं। जब ऑक्सीजन से रिएक्शन कर लेता है, भाप से कर लेता है, उसको संक्षारण कहते हैं। पानी चढ़ाना, पानी तो नहीं चढ़ा रहे हैं, विद्युत अपघटन नहीं होगा, क्या होगा, गैल्वनीकरण होगा, इसको बोलते हैं। भाई अलग विकल्प यही दिख रहा है, ना आए तो यही ट्रिक लगाना, बहुविकल्पी प्रश्न सॉल्व करने में बहुत ही आसानी से कर लोगे, जो मैं तुमको बता रहा हूँ, ठीक है, वही ट्रिक लगाना, आराम से तुम लोग कर लोगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे आता है पैंतीस नंबर, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड यानी एन ओ टू के धुएं का रंग होता है, जल्दी बताओ क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर भूरा, लाल, हरा, पीला, क्या होगा भैया, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के धुएं का रंग क्या होगा, ये मुझे बताना, भूरा ही होगा धुआं और क्या होगा, बताना जल्दी हो कमेंट करके थोड़ा सा।
क्या होगा? पीला होगा, हरा होगा, लाल होगा, ठीक है, जल्दी से बताना। आगे बढ़ते हैं, आगे हो गया खत्म, टाटा बाय बाय। इसका भी आंसर मुझे बताना, थोड़ा सा मुझको खुद कंफ्यूजन हो रही है इसमें, जो नहीं मुझे समझ में आना तुमको बता देता हूँ, गलत बताने की जरूरत नहीं, ताकि तुम सर्च करोगे आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। तो भाई साहब कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताना, समझ में आया या नहीं आया, बिल्कुल आराम से आया। जिस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो, क्या तुमको लगता है कि विकास भैया तुम्हारा मैथ पढ़ाए, तो जल्दी से लेट्स कमेंट कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो चलो मैं मिलता हूं तुमसे किसी नेक्स्ट वीडियो मेरे दोस्त, तब तक के लिए नमस्कारम।